नमस्कार बिहार तक देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ आशीश अभिनो टेश में लोगसभा चुडाओ अगले सालेने 2024 में होने वाले हैं लेकिन उसकी तयारियां अभी से शुरू हो चुकी प्रधान मंत्री नरेदर मोधी के नत्रत्त में भारतिय जन्ता पार्टी सत्ता की हेट्रिक लगाने की कोशिश कर रही है तो वहीं इंडिया गठबंधन की तरप से भी जो राजमाईश शुरू हो चुकी बिहार में लोकसभा की कुल 40 सीटें इनमें से सिमांचल में कुल 4 सीटें पड़ती हैं इस सीटें आपको मालूम है किशन गंज, पुर्णिया, कटिहार और अरिया हैं इन सीटों पर हार जीत का सीधा असर पर्षिम बंगाल की सीटों पर भी देखने को मिलता है इसलिए अवित्शाह का दौरा भी उता रहा है, इस सिमांचल के क्शेतर में जादा फोकस भी यहां पर उनका रहा है ऐसे में ये चारों सीटों की बात करें, तो ये बिहार के लिए खास है आज लोकसभा की कड़ी में बात अरडिया लोकसभा सीट की अरडिया जिला भली 1990 में बना हो, लेकिन लोकसभा सीट की बात करें, तो ये सीट 1966 में हिस्ते तुमें आया करीब साथ सालों में लोकसभा क्शेतर की तस्वीर भी बदली और तासीर 2009 में नया परिसीमन लागू होने के बाद ये सीट आरडिया से समाने हुई अच्छी बात ये रही कि पूरा अरडिया जिला एक संसदियक शेतर बना इसमें विधान सभाज शेतर की बात करें, तो छे हैं आगामी लोकसभा चुनाओ 2024 में एक और जहां अरडिया सीट पर बीजेपी को अपनी साख बचानी की चुनाओती है भारतिय जिनता पार्टी के प्रदीप सिंहा से उन्होंने जीत हासिल की और दूसरे अस्थान पर आर्जेटी के सरफराज आलम रहे पिछले चुनाओ में तीसरे अस्थान पर नोटा था दिल्चस्प बात ये है बिहघ़् जटिल माना जाता है मुसलिम आबादी करीब करीब 43 परतिशत वो हिंदू आबादी 50 परतिशत के आसपास वहीं 32 परतिशत आबादी 33 परतिशत के करीब मुस्प बोटन कहे जाते है अगर सांप्रदाई का अधार पर धूर्विकरन होता है तो कोई मुस्लिम उमिदबार उसी हालत में जीत सकता है जब उसे हिंदू समुदाय के कुछ प्रतिशत वोट मिल सके हैं हलाकि हिंदू की तरह मुस्लिम जातियां भी कई समुदायों में और जातियों में बटी हैं क्यों जाएड़ी के आधिक है इसके अलावा अंसारी शेर्षाबादी सब्जी फ्रोश और प्किर आधि जाती है इसमें शामिल है जब्कि हिंदूओं में यादव और मंडल वोट्ट सब्से अधिक है हरिजन और आदेवासी वोट भी चुनाव के तरश्रिकोन से विहद एहम है कुर्मी और कोईरी भी यहां अहम भूमिका में ब्रह्मन मत दाता कमोविश सभी विधान सभाक शेतर में ही इसकी संख्या अन्य आगडी जाती जैसे भूमियार, राजपूत, वक्कायस्त से अधिक है 2020 के विधान सभा चुनाव की बात करें तो तीन पर भारतिय जन्ता पाटी, एक एक पर आर जेडी कॉंग्रिस, वो जेडियू के उमिदवारों ने यहां से बाजी मारी विधान सभा चुनाव 2020 के दौरान अररिया जिले की छे विधान सभा कुषेत्रों में से तीन पदीने फारविस गंज में विध्यास्तागर केसरी, नर्पत गंज से जैप्रकाश यादव, सिक्टी विधान सभा कुषेत्र से विने कुमार मंडल, यह तीनों से भारतिय जि जबकि मुस्लिम बाहुल अररिया से कॉंग्रेस के अब्दुल रह्मान और जोकी हाट से आर जेडी के विधवार सरफडाज आलम ने जीत दर्ज की थी, वही राणी गर्ज से जेडियो प्रत्याशी अस्मित रिशी कहां से विजई हुई थे अब बात सलसदिया क्षेतर में अब तक के बने सांसत के 1967 में तुल्मोहन राम भारतिय राष्ट्रे कॉंग्रेस से 1971 में बात करें तो तुलमोहन राम भारतिराश्ट्रे कॉंग्रेस से 77 में महेंदर नरायन सर्दार भारतिय लोकडल से 1980 में डुमरलाल बैठा भारतिराश्ट्रे कॉंग्रेस आई से और 1984 में भी डुमरलाल बैठा स्टीट को जीतते हैं सब्सक्तबं कि वहीं है कंग्रस आतल से 30 में टीसरी भार सifter पास्वान यहां से सांसद पार्टी से और 2009 में प्रदीप कुमार सिंग बीजेपी से. 2014 में मुःहमगत तस्लीम और दीन बड़ा चेहरा आरजेडी का यहां से सांसत बने. 2018 के उक्चणों में सरफचाव जालम ने यहां से जीत दर्ज की और 2019 में प्रदीप कुमार सिंग यहां सांसत बने जो वरतमान सा पीच है अररिया में पीछड़ेपन के सवालों के बीच लोग सभाचनौ में अस्थानिय मुद्दों के साथ साथ राश्ट्रे मुद्द्ध हावी रहते हैं हर वर्ग की अपनी आशा आकांग्शा के बीच यहां के लोग तेजगती से विकास तो चाहते हैं लेकिन अब तक उ मुद्ध कौन से हैं कौन सी पार्टियों का पलरा भारी है कमेंट करके हमें जरूर बताए एक खबर आपको कैसी लगी हमें जरूर बताए और बिहार की तमाम खबरों के लिए देखते हैं बिहार कर दो